हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे सरल रेखा में गति यानी कि motion in a straight lines के कुछ Numericals. वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितने भी Numericals में दिए गए हैं वो सारे न्यूमेरिकल एग्जाम में आते हैं और ये न्यूमेरिकल आपको आने भी चाहिए, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, 20 मीटर पर सेकंड की चाल से गतिमान एक कार एक समान मंदन कर 100 मीटर जाकर रुक जाती है। ज्ञात कीजिए कार द्वारा उत्पन्न मंदन कितना है, कार द्वारा कितने समय में 100 मीटर चला गया। इसमें आपको दो चीज़ें दी गई हैं। पहला इसमें कहा जा रहा है कि कार द्वारा जो मंदन है वो कितना उत्पन्न है, मंदन यानी कि आप जानते हैं ए, ये कितना उत्पन्न है। और दूसरा आपसे पूछा गया है जो 100 मीटर दूरी है उसको जाने में समय यानी कि टी कितना लगा। इसे चलिए देखते हैं कैसे हमें करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, जितनी भी चीज़ें दी गई हैं उसे आपको लिख लेना है। तो क्या क्या आपको दिया गया है उसे हम देखते हैं। सबसे पहले दिया गया है 20 मीटर पर सेकंड की चाल से, ठीक। तो प्रारंभिक वेग आपको यहाँ पर दिया गया है, क्योंकि लास्ट में आपकी कार रुक जा रही है तो इसीलिए लास्ट में रुक जा रही है तो वो वेग दूसरा होगा। प्रारंभिक वेग यानी u आपको दिया गया है 20 मीटर पर सेकंड, ठीक। लिखते हैं यहाँ पर u बराबर 20 मीटर पर सेकंड, ठीक। पहली चीज़ ये आपको दी गई है। अब दूसरा क्या दिया गया है कि एक समान मंदन कर 100 मीटर जाकर रुक जाती है, ठीक। यहाँ पर देखिए त्वरण नहीं, यहाँ पर मंदन कहा जा रहा है। अब यहाँ से 100 मीटर जाती है और रुक जाती है, यानी कि आपको दूरी दी गई है S बराबर दिया गया है 100 मीटर, ठीक। लिखते हैं S बराबर 100 मीटर और जाकर रुक जाती है तो कार में मंदन कितना उत्पन्न हुआ। पहले आपको किसमें क्या याद करना है, पहले आपको ए ज्ञात करना है और उसके बाद आपको 100 मीटर जाने में कितना समय लगा यानी कि आपको टी ज्ञात करना है, टी कितना है। S आपको दिया गया है, यू दिया गया है और बी अगर आप चाहें तो यहाँ से लिख सकते हैं बी, क्योंकि अंत में जाकर आपकी कार रुक जा रही है इसीलिए बी बराबर हो जाएगा 0। इतनी चीज़ें, तीन चीज़ ज्ञात हैं, दो चीज़ें आपको निकालनी हैं। अब यहाँ पर लगेगा आपका गति का फॉर्मूला। गति के आप जानते हैं तीन फॉर्मूले होते हैं। पहला होता है b बराबर u plus A T, ठीक। इसे आपको याद करना पड़ेगा इन तीनों फार्मूलों को। और 5 क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में लिए हुए हैं, 5 में से कम से कम 3 क्वेश्चन आपको नहीं आएंगे और 2 क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। तो यहाँ से देखते हैं, पहला है b बराबर u plus A T और दूसरा है s बराबर u t plus half A t square और तीसरा है b square बराबर u square plus 2as। अब आपको डिसाइड ये करना है कि इसमें आप कौन सा फार्मूला अप्लाई करेंगे। तो कौन सा फार्मूला लगाएंगे इसके लिए आप यहाँ पर ध्यान दीजिए।
आपको दिया क्या है, ज्ञात क्या करना है। सबसे पहले आपको क्या ज्ञात करना है, त्वरण ज्ञात करना है, यानी मंदन, मंदन यानी कि ए आपको ज्ञात करना है, माइनस में आएगा ये। तो देखिए माइनस ए आपको ज्ञात करना है पहले। अब कैसे आप ज्ञात करेंगे, आपको u पता है, s पता है, b पता है, एक चीज़ आपको इसमें नहीं पता है। तो आपको ऐसी चीज़ें, ऐसा आपको इसमें फॉर्मूला देखना है जिसमें a का मान आपको मिल जाए और बाकी के दो चीज़ें आपको दी गई हों। ठीक, तो देखिए इसमें मैं तीसरा फार्मूला देख रहा हूँ। तीसरे फार्मूले में b बराबर आपको दिया गया है यहाँ पर 0, b भी मिल रहा है, b का मान दिया है, u का मान भी आपको यहाँ पर दिया है, u भी मिल रहा है, a आपको निकालना है और s का मान भी दिया गया है, यानी b भी पता है, u भी पता है, s भी पता है, तो a आपको आसानी से पता चल जाएगा। आप यहीं से सीख जाएंगे कि कहाँ पर आपको गति में कौन सा फार्मूला यूज करना है और कैसे आपको क्वेश्चन को हल करना है। तो हम लगाते हैं तीसरा फार्मूला, नीचे लिखते हैं यहाँ से b square बराबर u square plus 2as लिख दिया हमने यहाँ पर। अब यहाँ पर जितने भी मान दिए गए हैं वो आपको पुट कर देने हैं। ठीक, तो यहाँ से हम लिखते हैं बी स्क्वायर का मान 0 है, बी का मान 0 है, तो बी स्क्वायर का मान भी हो जाएगा 0, 0 बराबर you square यानी कि 20 है यू का मान, तो 20 गुणे 20, 20 गुणे 20 प्लस 2as, 2 लिखते हैं, इंटू में ए है, ए लिखते हैं, और इंटू में एस है, एस का मान यहाँ पर है 100, तो हम लिख देते हैं इसे 100। ठीक, अब क्या आपको यहाँ पर ए लिखा हुआ है, अब फिर से आप देखते हैं आपको क्या मिला यहाँ पर, आपको मिल गया 0 बराबर 400। अब प्लस लिखेंगे, बीच में प्लस है, यहाँ पर 2a 100 है, तो 2 गुणे 100 कितना होता है 200, और 200 के बाद यहाँ पर a है तो लिख देते हैं a। अब यहाँ पर हम एक को ले जाएंगे पीछे, चाहे जिसको हम ले जा सकते हैं, माइनस में हो जाएगा 1, तो यहाँ से हम लिखेंगे अप्लाई that, और यहाँ पर 400 को हम इधर लाएंगे तो हो जाएगा माइनस 400 और बराबर में 200 ए, इतना हमने लिख लिया। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इस 200 को ले आएंगे नीचे, इधर से गुणा में है तो पक्षांतर करेंगे तो हो जाएगा ये भाग में, भाग में ले आते हैं माइनस 400 बटे ये आ जाएगा हमारा नीचे 200 बराबर हो जाएगा ए के। ठीक, तो हम 2 0 से 2 0 कैंसिल हो गया और 2 दूनी 4, तो माइनस 2, तो आपका मंदन कितना उत्पन्न हो गया, ए बराबर माइनस 2 पर मीटर, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये आपका आ जाएगा मंदन। अब आपने समझा कहाँ से आया। अगर आप इस फॉर्मूले में अगर आपको पता है मंदन लगाएंगे तो यहाँ पर आपको प्लस में ही मिलेगा, अगर आप प्लस नहीं लगाएंगे तो आपको माइनस में मिलेगा, लेकिन आपको लिख देना है ब्रैकेट में यहाँ पर मंदन ए के बाद, तो चाहे आपका प्लस में रहे चाहे माइनस में, एग्जामिनर जान जाएगा कि हाँ ये मंदन ही है, त्वरण नहीं हो सकता। पहला आंसर आपको मिल गया माइनस 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और पहला चीज़ आपने देख लिया। अब दूसरा है कि 100 मीटर जाने में कितना समय लग रहा है, यानी कि टी आपको भी इस बार ज्ञात करना है। तो आप टी कैसे ज्ञात करेंगे, अब देखिए फिर से आपको क्या पता चल गया, ए पता चल गया, बी पता चल गया, यू पता चल गया, तीन चीज़ें पता चल गई। चौथा आपको टी निकालना है। टी निकालने के लिए अब इसमें देखिए कौन सा फार्मूला लगाएंगे। तीन चीज़ें, कोई भी अगर आप फार्मूला इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो आपको उसमें देखना है कि तीन चीज़ें आपको कम से कम पता रहनी चाहिए, तभी आप उसे हल कर पाएंगे। तो हमें बी पता है, यू पता है, ए पता है, तीन चीज़ें हमें इस फॉर्मूले में पता है, तो हम टी का मान आसानी से निकाल सकते हैं। तो हम सिर्फ यही करेंगे, इसमें हमें बी का पता है, यू का पता है, ए का तीनों मान पता है, तो हम टी का मान आराम से निकाल लेंगे। तो हम लिख देंगे अब यहाँ पर b बराबर u plus A T से, ठीक, लिखते हैं v बराबर u plus A T से। ये गति का प्रथम फॉर्मूला है, पहला फॉर्मूला। b का मान आपको पता है 0, ऊपर से आप देख लीजिएगा, बराबर u का मान आपको पता है कितना होगा, 20 मीटर दिया गया है, प्लस a आपने भी निकाला, ये माइनस में है, -2 दिया हुआ है और इम्प्लाइज में t है, t हमने लिख दिया अब यहाँ पर। अब देखिए यहाँ से क्या होगा, एक चीज़ जाएगा माइनस में, ये जो 20 है ये इधर जाएगा तो जाएगा -20, -20 बराबर -2t, -2t आ गया। अब हम क्या करेंगे, इस माइनस से इस माइनस कैंसल, और जब 20 यहाँ से हट जाएगा और ये जाएगा नीचे, तो नीचे हो जाएगा ये 10, आ जाएगा 10। टी बराबर आपको कितना मिल गया, 10 सेकेंड। दो चीज़ें आपको मिल गई यहाँ से। पहले आपसे पूछा गया था कि मंदन कितना है, ऊपर मंदन आपने आराम से निकाल लिया, मंदन कितना है, मंदन आपका आ गया -2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और ये मिल गया आपका, ये 10 सेकंड में आपका 100 सेंटीमीटर, 100 मीटर ये आपका जो कार है चली जाएगी। दोनों चीज़ें आपने इस क्वेश्चन में ज्ञात कर ली। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि हमें नेक्स्ट क्या ज्ञात करना है। नेक्स्ट देखने के लिए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आपको समझ में आ गया कि नहीं, ये भी आप कमेंट कीजिएगा, और अगर आपको ये नहीं समझ में आया है तो आने वाले क्वेश्चंस में आप सब कुछ समझ जाएंगे, कहाँ पर आपका कौन सा फॉर्मूला यूज होगा और कहाँ पर आपको कैसे क्वेश्चन को अटेंड करना है। ठीक, ये क्वेश्चन है इसके बाद वाला, ये है एक कण, ठीक, देखते हैं, एक कण प्रारंभिक वेग 4 मीटर पर सेकंड तथा त्वरण 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से सरल रेखा में गति प्रारंभ करता है। ठीक, अब यहाँ पर इसमें ज्ञात क्या करना है, क्वेश्चन में आपको इतना ही दिया गया है, ज्ञात करने वाला सिस्टम थोड़ा ज़्यादा है इसमें। कितने समय बाद कण का वेग 12 मीटर पर सेकंड हो जाएगा, कितनी दूरी तय करने के बाद कण का वेग 8 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। आप देखिए इसमें दो चीज़ आपको बतानी है। पहला, जब आपका इसका अंतिम वेग 12 मीटर पर सेकंड हो रहा है तब ये कितना समय लेगा। आप ना यहाँ से देखिए 4 मीटर पर सेकंड से 12 मीटर पर सेकंड होने में कितना समय लेगा, और जब इसका वेग 8 मीटर, क्योंकि त्वरण आपको दिया गया है तो त्वरण है तो इसका वेग भी बढ़ेगा, तो जब इसका वेग 8 मीटर होगा तो कितनी दूरी तक मतलब दूरी तय कर चुका होगा। इस क्वेश्चन को देखते हैं, सब आसान आसान है, घबराइए मत। अब यहाँ पर देखिए पहले दिया क्या गया है उसे हम लिख लेते हैं। प्रारंभिक वेग 4 मीटर पर सेकंड दिया गया है, लिखते हैं। प्रारंभिक वेग आप लोग इतना जानते ही हैं, u बराबर होता है 4 मीटर पर सेकंड, हो गया यहाँ से इतना। अब यहाँ से त्वरण आपको दिया गया है, यहाँ पर मंदन नहीं है, त्वरण है, आप ध्यान रखिएगा, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक, इतना हो गया। दो चीज़ें आपको पता चल गई। अब देखते हैं ज्ञात आपको क्या क्या करना है। ज्ञात करने के लिए यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको बताना है कि जब लिख देते हैं यहाँ पर व्हेन, या ऐसे आप देख लीजिए, जब b बराबर हो जाएगा आपका 12 मीटर पर सेकंड, 12 मीटर पर सेकंड हो जाएगा, तो ये कितने समय में होगा, कितने समय बाद कण का वेग 12 मीटर पर सेकंड होगा, या जब 12 मीटर पर सेकंड होगा तो कितना समय हो जाएगा। तो t आपको ज्ञात करना है पहले सिचुएशन में। इसे भी हम दो को देख दूसरे छोड़ देते हैं, पहले आप पहले सिचुएशन को देखिए। पहले सिचुएशन बोल रहा है कि जब इसका 12 मीटर पर सेकंड इसका वेग हो जाएगा तो कितने समय में होगा, ये आपको बताना है। फिर से आप देखिए इसमें कौन सा फार्मूला लगेगा, मैंने आपको बताया फार्मूला हम रखते हैं नीचे। अभी मैंने आपको बताया कि इसमें आपको चेक करिए कहाँ पर तीन चीज़ें मैच हो रही हैं, चौथी चीज़ आपको निकालनी है, टी निकालनी है। और इन दोनों फार्मूलों में टी है, इस तीसरे में आपको टी दिख नहीं रहा होगा, तो इन दोनों फार्मूलों में टी है। तो आपको ये देखना है कि जो टी दिया गया है आपको वो किस में से मैच कर रहा है, किसमें आपको तीन चीज़ें मिल रही हैं, चौथी चीज़ आपको ज्ञात करना है। I hope आप लोगों ने देख लिया होगा। तो यहाँ से पहले वाले फार्मूले को आप देखिए ज़रा, पहले मिलाते हैं, u दिया गया है, b दिया गया है, a दिया गया है, t निकालना है। ठीक, तीन चीज़ें, a भी पता है, u भी पता है, b भी पता है, t निकालना है। तो मैंने आपको पहले से ही बताया कि जितनी भी चीज़ें हैं आपको एक ना एक चीज़ उसमें ऐसी रहेगी जो आपको निकालना होगा, और तीन यानी कि एक के अलावा जितनी भी चीज़ें रहेंगी वो आपको दी रहेंगी। तो यहाँ से देखते हैं हम लोग, तीन चीज़ें में मिल गई। अब हम इसे देखते हैं b बराबर u plus A T से। ठीक, देखते हैं, लिखते हैं, इस फॉर्मूले को आप याद कर लीजिएगा, b बराबर होता है u plus A T से। अब आप समय यहाँ से निकाल सकते हैं। तो हम देखते हैं b का मान आपको दिया है, जब 12 मीटर पर सेकंड हो जाएगा तो 12, b की जगह पर 12 लिखेंगे बराबर। समझ में आ रहा है कि नहीं ये भी आप ध्यान रखते रहिए और कमेंट भी करते जाइए। b हमने लिख दिया यहाँ पर, b बराबर अब क्या है, u है, u का मान ऊपर आपको देख रहे हैं यहाँ पर 4 है, 4 प्लस ए टी, अब a का मान 2 है, ठीक, a की जगह पर 2 गुणे में t है, t हमें नहीं पता है तो t को हम t लिख दिए। अब फिर से आगे आते हैं, यहाँ पर हम जब पीछे लेकर जाएंगे इसे पक्षांतर करेंगे तो 12 में से 4 चला जाएगा, 12 माइनस 4 बराबर 2t।
अब यहाँ से 12 में से 4 गए कितना बचेगा, 8 बचेगा, 8 बराबर 2t। मैंने आपको जैसे पहले ही बताया, कुछ मत कीजिए, यहाँ से इसे पक्षांतर कर दीजिए, ये इधर गुणा में है तो इधर आएगा भाग में हो जाएगा, तो 8/2 कितना होता है, ऐसे आप देख लीजिए 8/2 कितना होता है, तो आंसर है कितना होता है, 4 होता है, 4। तो हम लिख देते हैं यहाँ सीधा, ये आ जाएगा नीचे 4 बराबर टी हो गया, यानी कि आपका समय कितना है, टी बराबर 4 सेकेंड। ये आपका हो गया पहला आंसर। अब आप इसे ऐसे भी मिला सकते हैं, प्रारंभिक वेग 4 है, 1 सेकंड में 2 मीटर बढ़ेगा, तो 4 सेकंड में कितना जाएगा, 4, तो 1 सेकंड होगा 6, पहले सेकंड में 6 जाएगा, ऐसे उंगली रखते हैं, दूसरे सेकंड में 8, तीसरे सेकंड में 10, चौथे सेकंड में 12, 4 सेकंड में हो गया आपका कितना, 12। पहला आपका आंसर पता चल गया। अब इसे यहाँ से आप कर दीजिए खलास, इसका कोई मतलब नहीं है यहाँ से, ये सिर्फ आपकी पहले सिचुएशन का था, पहली सिचुएशन आपकी अचीव हो चुकी है, पहले का आंसर आपको मिल चुका है। दूसरा कोई आंसर देखिए, दूसरा आपको क्या कहा जा रहा है कि कितनी दूरी तय करने के बाद इसका वेग हो जाएगा 8 मीटर पर सेकंड। दूसरे में आपको कहा जा रहा है यू आपको दिया गया है, जब b बराबर हो जाएगा आपका, यहाँ से देखते हैं b बराबर हो जाएगा कितना, 8 मीटर पर सेकंड, 8 मीटर पर सेकंड, तो इसमें दूरी कितनी रहेगी, कितनी दूरी तक ये जाएगा। अब यहाँ से अभी तक आपने कितना देखा, सिर्फ इतना देखा कि इसमें क्या आपको समय ज्ञात करना है, किसी में you भी यही ज्ञात करना है। अब तो आपका आ गया दूरी का मामला कि भैया दूरी आपको इतनी कितनी जाएगी जब इसका वेग इतना हो जाएगा। अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ, पर मैंने यू भी हमें पता है, फिर से नीचे लिख देता हूँ, यू हमें पता है 4 मीटर पर सेकेंड है यू, और ए पता है 2 मीटर पर सेकेंड है, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब यहाँ से आप बताइए कि इसमें आपको कितनी चीज़ें दी गई हैं, कितनी चीज़ें ज्ञात करना है। इस क्वेश्चन में, सॉरी इस फॉर्मूले को आप देखिए अप्लाई कर पा रहे हैं या नहीं आप लोग। बी यू ए पता है, एस आपको ज्ञात करना है, ठीक। बी यू ए किस में आता है, बी यू ए, लेकिन इसमें एस आपको नहीं पता है। एस किस में आ रहा है, इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है। तो तीन चीज़ें आपको दी रहेंगी, चौथी चीज़ मैंने आपको पहले बताया ज्ञात करना है। तो बी सॉरी you, इसमें ए है, बी भी नहीं पता है, तीनों चीज़ें रहनी चाहिए, जरूरी है। तो बी यू ए एस ज्ञात करना है, यानी तीसरा फॉर्मूला आपका बड़ी आसानी से इसमें लग जाएगा, ठीक। बी यू ए तीन चीज़ दिया है तो हम लिख देते हैं बी स्क्वायर बराबर u square plus 2as से लिख दिया हमने। देखते हैं अब बी का मान यहाँ पर कितना दिया गया है, ऊपर 8 मीटर, 8 का वर्ग 64, 8 8 64 होता है, 64 बराबर you square का मान कितना है आपका 4, तो यू का मान 4 है तो 4 चौक 16 स्क्वायर है, प्लस 2 लिखेंगे 2 की तरह इंटू ए का मान आपको दिया गया है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर 2, एस का आपको मान नहीं पता है, एस ही आपको ज्ञात करना है। यहाँ पर देख लीजिए 2s। पक्षांतर करते हैं पहले की जैसा, ये आएगा इधर 64 में से 16 गए कितना बचता है आपका, ऐसे आप लगाइए 64 में से 14 गए तो आपका हो जाता है 50 और 2 और चले जाएंगे तो हो जाएगा 48। 48 इक्वल टू 2 दूनी 4 एस, ये एस है नहीं आप 5 समझ लिए, 2 दूनी 4 एस, एस बराबर क्या हो जाएगा, ये चला जाएगा नीचे, यानी कि हो जाएगा ये 48/4 इक्वल टू एस। एस का मान क्या आ जाएगा, 4 के 4, 4 दूनी 8, यानी कि एस बराबर आपका आ गया कितना, 12 मीटर। जब ये आपका यहाँ कण है, कण जब आपका 12 मीटर चला जाएगा तो इसका जो अंतिम वेग है वो हो जाएगा आपका कितना, 8 metre per second square, sorry 8 metre per second. ये आप ऐसे भी देख सकते हैं, प्रैक्टिकली आप देख भी सकते हैं। तो ये क्वेश्चन हो गया दूसरा। देखिए जो गति वाले क्वेश्चन होते हैं इसमें कोई भी आपको झमेला नहीं रहता है, एक चीज़ आपको केवल बताई रहती है या अपने माइंड में दिमाग लगाना पड़ता है कि फॉर्मूला आपका कौन सा लगेगा। अगर आप ये पकड़ लेते हैं कौन सा फॉर्मूला लग रहा है तो वो आप बड़ी आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और आने वाले 3 क्वेश्चनों में आप ये कंफर्म हो जाएंगे कि आप इस आपके क्वेश्चन में फॉर्मूला कौन सा लगेगा, 100% श्योर है। चलिए 2 क्वेश्चन हो गए, तीसरे देखते हैं हम। तीसरा क्वेश्चन आपको इधर दिया गया है, ठीक। तीसरा क्वेश्चन है आपका कि एक कण, यहाँ से देखिए, एक कण प्रारंभिक वेग, ठीक, 4 मीटर पर सेकंड से नियत त्वरण 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से सरल रेखा में गति प्रारंभ करता है। ज्ञात कीजिए t बराबर 0 तथा t बराबर 2 के बीच विस्थापन और तथा औसत वेग। पहला आपको ज्ञात करना है। दूसरा ज्ञात करना है आपको t बराबर 2 से t बराबर 4 के बीच विस्थापन तथा औसत वेग। चलिए आसान क्वेश्चन है, घबराइए मत। आंसर देखते हैं इसका, यानी कि सॉल्यूशन जिसे आप बोलते हैं। पहले दिया आपको क्या दिया गया है, प्रारंभिक वेग u दिया गया है, ठीक, u बराबर कितना है, 4 मीटर पर सेकंड, 4 ऐसे लिखते हैं। त्वरण आपको दिया गया है 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, 6 सीधा ऐसे लिख देते हैं, ज़्यादा झमेला करने की जरूरत नहीं है। अब कहा क्या जा रहा है, 0 का तो कोई मान वैसे होता ही नहीं है, तो t बराबर 2 सेकंड में, t बराबर 2 सेकंड जब रहेगा तो विस्थापन यानी कि कितनी दूर जाएगा, t बराबर 2 सेकंड है तो s आपको ज्ञात करना है, s बराबर कितना, और उसके बाद औसत वेग आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है आपको। अब देखिए s निकालना है आपको, यहाँ पर रखते हैं, s निकालना है, U T A दो चीज़ दी गई है, जितने भी इसमें फॉर्मूले हैं सबको यूज करना आपको बताएंगे, बस वीडियो को देखते रहिए। अब बताइए इसमें से कौन सा फार्मूला लगेगा, थोड़ा आप दिमाग लगाइए कौन सा फार्मूला इसमें लगने वाला है।
तो देखिए थोड़ा यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि U T A है, U है, T है, A है, S ज्ञात करना है। आप पहले ये देखिए जो ज्ञात करना है, जो आप फार्मूला लगा रहे हैं वो आपके फार्मूले में है कि नहीं। U है, T है, A है, U है, T है, A है, तीन चीज़ें मिल गई, लेकिन इसमें B है, S है ही नहीं, तो इस फार्मूले को हम देखेंगे ही नहीं। S किस फार्मूले में है, दूसरे में है, तीसरे में है। तो दूसरे में पहले हम चेक करते हैं कि क्या हमें इन तीनों मानों से S का मान पता चल जाएगा। U का मान है, T का मान है, A का मान है, T का मान है, तो S का मान हमें आसानी से पता चल जाएगा। और इसी को हम तीसरा देखते हैं तो इसमें T भी नहीं है, तो ये फॉर्मूला हमारे लिए बहुत ही सूटेबल पड़ेगा। हम लिखते हैं S बराबर U T plus half A T square से। इसी फॉर्मूले पर हम इस क्वेश्चन को करेंगे। अब क्या करना है, जब आप फॉर्मूले को पकड़ लेते हैं, भैया यही फॉर्मूला लगेगा, तो आपको उसी फॉर्मूले पर जितने भी मान आपको दिए गए हैं वो पुट कर देने हैं। S बराबर, अब u कितना है, 4 है, गुणे t कितना है, 2 है, प्लस हाफ 1/2 गुणे a कितना है, 6 है, गुणे t वर्ग, यानी कि 2 का वर्ग, 2 का वर्ग क्या होता है, स्क्वायर 4। ठीक, काट देते हैं, ये हो जाएगा 2। अब क्या हो गया ये 6 दूनी 12 और 4 दूनी 8, s बराबर ये हो जाएगा 8 प्लस 6 दूनी 12, 12 8 20, तो आपका विस्थापन यहाँ से हो जाएगा, सॉरी विस्थापन हो जाएगा 20 मीटर। ठीक, पहली चीज़ आपने क्लियर कर ली। दूसरी चीज़ है विस्थापन तो हमारा हो गया, अब हमारा वेग कितना होगा, औसत वेग जिसे आप बोलते हैं। औसत वेग मैंने भी इसके पहले जो बेसिक वाली वीडियो थी उसमें लगता है औसत वेग ही हमने निकाला था और कुछ नहीं देखा था। उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा अभी तक तो जाकर आप देख लीजिए। औसत वेग बराबर होता है कुल दूरी बटा कुल समय। ठीक, तो कुल दूरी हमने कितनी चली, 20 मीटर चली, 20 मीटर बटे समय कितना चला हमने, 2 सेकंड में चला। औसत वेग कितना हो गया, 10 मीटर पर सेकंड। बहुत ही आसानी से, ये तो आपको आता ही होगा। ठीक, कुल दूरी ये आपका है औसत वेग है, चलिए छोड़िए। तो औसत वेग होता है डेल्टा एस कुल दूरी बटे डेल्टा टी इक्वल टू आपका आंसर आ गया। 20 मीटर चला आपने, 2 सेकंड में चला, 10 मीटर पर सेकंड आंसर आ गया आपका। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में कहा जा रहा है टी बराबर 2 तथा टी बराबर 4 के बीच विस्थापन तथा औसत वेग। तो अभी क्या किया आपने, अब आप ऐसे तो करेंगे नहीं कि आप 2 पर जाएंगे, 2 से 4 जाएंगे, तो सिंपल सा मेथड है। अभी आपने क्या निकाला, इसे आपने t बराबर 2 सेकंड पर निकाला। अब आपको क्या करना है, t बराबर 4 पर निकालना है। ठीक, 4 पर निकालना है इसे। 4 पर निकालने के बाद t बराबर 2 है, पहले आप 4 पर निकालेंगे, फिर 4 में से 2 माइनस कर देंगे तो क्या बचेगा, 2 से 4 के बीच बचेगा। ठीक, चलिए अभी करते हैं, बताते हैं। पहले आपसे क्या कहा गया है, कि अच्छा अभी मैंने एक पहले आप इसे एग्जांपल देखिए। अभी आपसे बोला जाए कि आपको यहाँ से 2 किलोमीटर जाना है और उसके बाद 2 किलोमीटर और जाना है, 4 किलोमीटर, 2 किलोमीटर तथा 4 किलोमीटर के बीच की दूरी आपको ज्ञात करनी है। कैसे करेंगे? आपके पास ये रास्ता है, क्या करना है आपको, टोटल आपको 4 किलोमीटर है ये। अब ये बोल रहा है कि आपका जो रास्ता है 2 किलोमीटर के बाद कितना पड़ेगा। आपने 2 किलोमीटर तक आया, पहले 2 किलोमीटर तक आए, अब फिर 2 से यहाँ तक गए, पूरा हो गया यहाँ तक 4 किलोमीटर हो गया। अब क्या करेंगे आप, इतनी दूरी आपको, इतनी दूरी निकालने के लिए आप पूरे में से जब इतना हटा देंगे, इतना आपने हटा दिया तो कितनी दूरी बची, इतनी। पूरे में से 2 को हटा देना है, वही आपका आंसर आ जाएगा। तो पहले हम पूरे वाले निकालते हैं, यानी कि 4 जो हमारा क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन में आपको दिया गया है, पहले 4 का हम निकालते हैं। 4 सेकंड रखकर टी बराबर रखते हैं, सिंपल सा है, आ जाएगा आपको, हैरान होने की जरूरत नहीं है। एस बराबर यू का मान आपको कितना दिया गया है 4, टी का मान आपको 4 रखना है, प्लस हाफ ए का मान दिया गया है 6, टी स्क्वायर 16, सिंपल है, काट दो, क्या हो गया आपका एस बराबर, हल कीजिए 4 चौक 16 प्लस इसे आप काट गए हैं 6 अठे 48, 48, 48, ठीक 48 हो गया। अभी आपने इसके पहले घटाया था 64 में से 16 तो आया था 48, अब 48 में 64 16 जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा 64, 64 मीटर्स। अब मैंने आपको इसे कॉन्सेप्ट यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर आप यहाँ से यहाँ तक दूरी आ चुके हैं। अब आपको ज्ञात करनी है यहाँ से यहाँ के बीच कितनी दूरी है, तो आपने इसमें से 2, इसके पहले वाली 2 को हटा दिया, तो जितने आपने 2 सेकंड में दूरी तय की गई है उसे आप घटा देंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ से क्या करना है आपको, इस दूरी को घटा देना है, ठीक। S4 minus S2, तो 64 में से 4 सेकंड में जितना गए 64 माइनस, अब 4 सेकंड में इतना आप गए, अब इसमें से क्या करेंगे आप, जो आपने 2 सेकंड में दूरी तय की थी 20 मीटर, 20 माइनस कर दिया, इक्वल टू आपका आ गया कितना 44 मीटर। यही आया 44 मीटर आपका हो गया विस्थापन। अब यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे, अब यहाँ से अगर आप देखेंगे औसत वेग तो क्या करेंगे आप, मैंने बोला आपको जैसे delta S upon delta T, delta S आप कितना गए 44 मीटर गए, अंतर आपने 2 सेकंड में 44 अपॉन 4 माइनस 2 डेल्टा टी, 4 माइनस 2 तो हो जाएगा 2, हो जाएगा 22 मीटर पर सेकंड। ये हो गया आपका औसत वेग। देखिए आसान है, थोड़ा आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत है इसमें, और बहुत ही हार्ड क्वेश्चन ये नहीं है। इसके बाद वाली जो वीडियो आएगी उसमें आपको हार्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे।
ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट, नियत त्वरण के अधीन देखते हैं। नियत त्वरण के अधीन सरल रेखा में गतिमान एक वस्तु, नियत त्वरण के अधीन सरल रेखा में गतिमान एक वस्तु दूसरे सेकंड में 12 मीटर तथा चौथे सेकंड में 20 मीटर दूरी तय करती है। ठीक, अब क्या करना है, ज्ञात क्या करना है, वस्तु का प्रारंभिक वेग तथा त्वरण और 5 सेकंड बाद अगले 4 सेकंड में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी। दो चीज़ें आपको ज्ञात करनी है इसमें। तो इसमें सबसे पहले आपको जो भी दिया है उसे लिख लेना है। लिखेंगे कैसे, सबसे पहले आपको बोल रहा है नियत त्वरण के अधीन सरल रेखा में गतिमान एक वस्तु दूसरे सेकंड में t बराबर, अब यहाँ पर 2 सेकंड नहीं बोला है, ध्यान दीजिएगा दूसरे बोला है, तो रे को हम लिखेंगे 2वें सेकंड में। ठीक, 2वें। अब 2 सेकंड में बोलता तो बात दूसरी थी, अब दूसरे बोल रहा है तो वो बात दूसरी है। दूसरे सेकंड में 12 मीटर, दूसरे सेकंड में कितना जाता है, s बराबर जाता है 12 मीटर। और चौथे सेकंड में कितना, चौथे सेकंड में t बराबर चौथे चारवें सेकंड में जाता है कितना, 20 मीटर, 20 मीटर जाता है। अब क्या करना है आपको, इसमें प्रारंभिक वेग ज्ञात करना है। प्रारंभिक वेग ज्ञात करना है, u ज्ञात करना है कितना होगा आपका। इसके बाद जब 5 सेकंड बाद अगले 4 सेकंड में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी निकालना है। ठीक, तो पहले हम पहला देखते हैं। अब आप बताइए, थोड़ा आपका दिमाग इसमें घूम रहा होगा, वेग कहाँ से आ गया इसमें। अब अगर आप इसमें ये वाला फॉर्मूला भी देखेंगे तो ये आपकी समझ में नहीं आएगा, ये पूरा बाहर है इस फॉर्मूला, इस जो इसमें बेस्ट क्वेश्चन है टोटल बाहर है। तो इसे देखते हैं क्या करेंगे। इसका एक अलग सा फॉर्मूला होता है, ST बराबर U plus A by 2 N minus 2 N 2T minus 1, ये होता है इसका फॉर्मूला। T की जगह पर आपको सब कुछ रखना है। अब देखिए बोला क्या जा रहा है, TS2 यानी कि दूसरे 2वें सेकंड में t बराबर 2वें सेकंड में कितना जाता है ये, तो हम लिखेंगे S T की जगह पर हम जब 2 रखते हैं, S2 बराबर होता है आपका u आपको नहीं पता है, प्लस a by 2 नहीं पता है, 2t minus 1 नहीं पता है, कुछ भी नहीं पता है। हाँ, यहाँ से 2t जो है 2 सेकंड है, 2 का मान यहाँ पर रख देंगे, इन 2 में 2 हो जाएगा यहाँ पर। आप कैसे लिखेंगे, दूसरे सेकंड में 12 मीटर जा रहा है आपकी कार, लिख देते हैं। अब इसके बाद जब 12 मीटर आपकी कार चली गई है तो यहाँ पर u आपको नहीं पता है, प्लस में a by 2 भी नहीं पता है, इतना पता है इंटू क्या हो जाएगा आपका 2 दूनी 4 माइनस 1 हो जाएगा। ठीक, 4 माइनस 1। क्या आपको करना है, इसमें आपको t का मान पुट करना है, कुछ भी नहीं करना है। समझ नहीं पा रहे होंगे तो इतना आपको बता देना चाहता हूँ। मैंने भी आपको यहाँ पर t का मान ही रखा है और s का मान रखा है, बस, और कुछ नहीं रखा है। अब इसे हमें हल करना है। हल करते हैं, 12 बराबर तो 2u इसे हल करते हैं LCM लेकर, प्लस यहाँ से हो जाएगा 4 माइनस 1 3 हो जाएगा 3a और इंटू में आ जाएगा यहाँ से 2। इसे आपको, ये आप तो हल कर लेते होंगे, मैथ के विद्यार्थी हैं आप लोग होंगे शायद, मुझे कंफर्म नहीं पता है, मैथ है बायो है। तो ये हो जाएगा 2u plus 3a equal to 24। समीकरण 1 बना लीजिए इसे। अब दूसरा कह रहा है t बराबर 4 सेकंड में s बराबर 20 मीटर जाता है। तो जैसे भी मैंने यहाँ पर रखा st बराबर 4 में आपको क्या जाता है, 20 मीटर जाता है। तो 20 मीटर जाता है u plus a by 2, 2t minus 1 होता है, तो 4 दूनी 8 यानी कि 2t होता है ना, 2t होता है, तो 2 इंटू 4 सेकेंड आपको दिया गया है, 2 इंटू 4 तो 8 माइनस 1। इसे भी हल करते हैं। जब आप इसे भी हल करेंगे, देखिए वीडियो लंबी हो रही है इसीलिए मैं थोड़ा स्पीड में आपको बता रहा हूँ। 2u plus 7a और ये हो जाएगा 2 गुणे 20, तो आपका हो जाएगा 40 बराबर कितना, 2u plus 7a। अब आपको इसे हल करना है, हल कैसे करना है ये आप देखिए। इसे मान लीजिए समीकरण 2, समीकरण 2 में से समीकरण 1 आप घटा दीजिए, ठीक। अगर चाहे एक में से 2 घटाएंगे चाहे 2 में से 1, आपको आंसर सेम ही मिलेगा। तो यहाँ पर लिखते हैं 40 बराबर 2u plus 7a और ऊपर वाला था 20 सॉरी 24 बराबर 2u plus 3a। अब घटाएंगे कैसे, देखिए सब में माइनस कर दीजिए आप, नीचे वाले में ऊपर प्लस रहने दीजिए। 2u से 2u cancel, 40 में से इतने गए 16 हो गया आपका, 24 गए 16। अब यहाँ से आप क्या करेंगे, ये तो कैंसिल हो गया, बराबर में 4a हो जाएगा, 7 में से 3 गए 4, 4a, ए बराबर आ जाएगा, ये भाग में चला जाएगा 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ये आ गया। अब आपको किसी भी समीकरण में रख देना है इसी का मान, ए का मान, और आपको u का मान पता चल जाएगा। चलिए इसमें रख देते हैं 2u plus 3a equal to 24, ठीक। तो 2 इंटू you लिखते हैं, u का मान हमें नहीं पता है, 2u plus 3a, a का मान पता है 3 चौक 12 इक्वल टू 24 हो गया, माइनस हो जाएगा 12 और u बराबर देख लेना, हल कीजिएगा तो आपको मिल जाएगा 6 मीटर पर सेकंड। और इसी तरह जिससे आपने पहला वाला क्वेश्चन किया था, ये वाला क्वेश्चन, इसी तरह आपको आंसर मिल जाएगा इस वाले क्वेश्चन का। बहुत ही आसान है, इस वाले क्वेश्चन का आपको आंसर मिल जाएगा और इसमें से कोई फार्मूला नहीं लगेगा। यही मैंने अभी आपको जो बताया, st बराबर u plus half a 2 2t minus 1, वही फार्मूला लगेगा। करना है, नहीं आएगा तो कमेंट कीजिएगा, नई वीडियो आपको बनाकर इस पर मैं दे दूंगा। इसके बाद नेक्स्ट 5 क्वेश्चन आता है। ये क्वेश्चन मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ, आप इसे करने का प्रयास कीजिएगा। वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो रही है इसीलिए मजबूरी है, आपको मैं नहीं बता पा रहा हूँ। इसमें t बराबर 0 पर एक कार कार बी एक्स अक्ष पर क्रमशः XA बराबर 50 मीटर 50 मीटर तथा XB बराबर 100 मीटर 100 मीटर की दूरी पर खड़ी है। दोनों कार एक साथ क्रमशः 10 मीटर पर सेकेंड 10t और प्लस में 5 मीटर पर सेकेंड 5t। देखिए इसी समीकरण आपको हल करना है, समझाने की कोशिश मैं आपको नहीं कर पा रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा। इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसे हम लाते हैं 50 माइनस 100 equal to 5t minus 10t, 10t equal to क्या हो जाएगा माइनस 50 तो हो जाएगा 5t equal to कितना 100 सॉरी 50, t बराबर 10 सेकेंड। इसका आपको आंसर आ जाएगा। देखिए कुछ भी आपको नहीं करना है, दूरी बराबर है। जैसे ये 50 मीटर है, अब 10 मीटर के वेग से जितनी समय में ये इतनी पूरी दूरी तय करेगा उतनी ही दूरी 100 मीटर प्लस यानी 100 मीटर पहले आगे है ये 100 मीटर प्लस 5 इंटू टी समय में ये कवर करेगा। तो आपको यही कॉन्सेप्ट इसमें लगाना है, टी का मान आपका आ जाएगा, आ गया है यहाँ पर 10 मीटर पर सेकंड। आशा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, अच्छी लगी हो लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। मैं मिलूंगा आपको ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।